हाई और भेनों, सामान्य तोर पर हमारे परिवार में जो बड़ा होता है, उसकी इच्छा होती है कि वो मरने के बाद बच्चों को कोई तकलीप न हो, बच्चे दुखी न हो, बच्चों मुसिबत में न पड़े, इसलिए परिवार का जो मुखिया होता है, वो परिवार के बच्चों के लिए छोड़ करके कुछ जाना चाहता है वो अपने वारिष को कुछ देख करके जाना चाहता है, लेकिन मोदी के वारिष कौन है भाई, मोदी के वारिष कौन है, मुझे किसके लिए छोड़ना आ है, मेरे वारिष तो आप सब मेरे देश्वासी है आप ही मेरा परिवार है, आप ही मेरे वारिष है आपके अलावा इस दुनिया में मेरा कुछ भी नहीं है और इसलिए मैं भी जैसे परिवार का मुख्या अपने बच्चों के लिए कुछ छोड़ करके जाना चाहता है वैसे मैं भी मेरे इस परिवार के सब बच्चों के लिए विक्षिद भारत बना करके उनके हाथ में देना चाहता हूं विक्षिद भारत उनके हाथ में दे करके जाना चाहता हूं वहीं दूसरी तरफ टीमसी को देखिए और पार्टियों को देखिए वो सारे के सारे लोग देश की चन्ता को आपको लूटने में ही लगे है यह अपने वारिसों के लिए बंगले बना रहे हैं महल बना रहे हैं तो मोदी भी तो कम नहीं है अगर वो अपने वारिस के लिए बना रहे हैं तो मैं भी तो मेरे वारिस के लिए बना रहा हूं और मैं मेरे वारिस के लिए क्या बना रहा हूं अब तक मेरे वारिस गड़ीबों के चार करोड़ पक्के घर बना दिये मुझे वारिस को कुछ देना चीए ना और तीन करोड़ पक्के घर और बनाने वाला हूं मोदी हर गर जल मीशन चला रहा है मोदी हर गरीब को मुफ्त राशन दे रहा है मोदी अपनी बेहनों को बेटियों को उनका जीवन आसान बना रहा है आज करोड़ों महिलाओं के पास उज्वला का सस्ता सिलेंडर है आज हर गर्भवती महिला को छे हजार रुपिय की मदद मिलती है ताकि उसके पोशन में कमी ना रहे और गर्भ में जो बच्चा पल रहा है वो दुरुबल न हो मोदी ने कामकाजी गर्भवती महिलाओं की छुट्टी भी बढ़ा कर 26 हफते कर दी है